दोस्तों, आज फिर से मैं आपके लिए लेके आया हूं एक धमाकेदार वीडियो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं web stories के लिए तीन ऐसे निचेस जिनसे आप यूएसए traffic लेके आ सकते हो, अपनी web stories को यूएसए में रैंक करवा सकते हो और वहां से दिन के 50 डॉलर से 100 डॉलर तक डेली के कमा सकते हो। लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक कंसेप्ट बताना चाहूंगा। यहाँ पे आजकल यूट्यूब पे क्या चल रहा है, बहुत सारे लोग web stories से रिलेटेड वीडियोस डाल रहे हैं और आपको क्या बताते हैं, गूगल ट्रेंड्स को खोलो, यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट कर लो और यहाँ पे जो ट्रेंड में टॉपिक चल रहे हैं उनके ऊपर web stories बनाओ, या फिर बिंग के होम पेज पे जाओ, वहां से trending topics को देखो। तो उसमें प्रॉब्लम क्या आती है, ये चीजें काम तो करती हैं लेकिन प्रॉब्लम क्या आती है, बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता लगता कि ये जो न्यूज आ रही है ट्रेंडिंग, इनको web stories के रूप में कैसे बनाना है।
सही पकड़े हैं।
ये सबसे ज्यादा दिक्कत आती है क्योंकि आर्टिकल ही समझ नहीं आता कि भाई ये चीज क्या है। तो आपका भाई आपके लिए इस चीज का सॉल्यूशन लाया है। आपको तीन ऐसे यूएस बेस्ड ब्लॉग निचेस बताऊंगा जिन पे अगर आप web stories बनाओगे तो आपको भर भर के traffic मिलेगा, लेकिन इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होंगी। हम अदर यूट्यूबर्स की तरह आपको ये नहीं बोलूंगा मैं कि आप काम करोगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। मैं आपको टू the point सच्चाई भी बताऊंगा कि अगर आपको traffic लाना है, इन टॉपिक्स पे पैसा कमाना है डेली का 50 से 100 डॉलर, तो आपको क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशन फॉलो करनी पड़ेंगी वो वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले मैं बताता हूं हमारा पहला निच कौन सा है, क्या-क्या हम इसमें web stories बना सकते हैं, किन-किन बातों का ध्यान रखना है और इस पे जो एड्स चलेंगी वो कितनी प्रीमियम होंगी, हमें एक क्लिक का कितना पैसा मिल सकता है, सब कुछ आपको मैं डिटेल में बताता हूं। तो सबसे जो पहला निच है हमारा वो है फुटबॉल। अब क्या होता है, मैंने ये निच क्यों चुना, माइक्रो निच है और यूएस के अंदर लोग फुटबॉल स्पोर्ट्स को बहुत पसंद करते हैं। जैसे इंडिया में क्रिकेट को एक बहुत बड़े लेवल पे चीज माना जाता है, लोग क्रिकेट के लिए पागल हैं, ऐसे ही यूएस में लोग फुटबॉल स्पोर्ट्स के लिए बहुत ज्यादा पागल हैं, एक तरह से बहुत ज्यादा सर्च करते हैं। फुटबॉल से रिलेटेड कोई भी न्यूज हो, फुटबॉल से रिलेटेड कोई भी आर्टिकल हो, तो वहां के लोगों का इंटरेस्ट है फुटबॉल स्पोर्ट्स में। और अमेरिका की बहुत सारी टीम्स भी हैं फुटबॉल की, तो वहां पे ये चीज काफी ज्यादा ट्रेंड में चलती है। तो इस निच के ऊपर कैसे काम करना है, क्या-क्या आर्टिकल्स लिखना है, ये मैं आपको बता देता हूं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं फुटबॉल निच के ऊपर कितने सीपीसी आपको मिल सकता है पर क्लिक, वो सारी चीजें मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूं।
तो दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं, अगर हम फुटबॉल पे web stories बनाते हैं या फिर ब्लॉग शुरू करते हैं यूएस से रिलेटेड, तो हमें यहाँ पे मैक्सिमम पैसा कितना मिल सकता है एक क्लिक का। तो यहाँ पे मैं गूगल का टूल ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, मुझे बहुत सारे लोगों के कमेंट आए और कुछ लोगों ने अप्रिशिएट भी किया, लेकिन बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि लोगों का पागल बनाना बंद करो, गलत शब्द भी इस्तेमाल किए।
तो मैं उनको एक चीज़ बता दूं, लोग बोलते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता, इतना सीपीसी नहीं मिलता। तो यहाँ पे देखिए, मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ नहीं दिखा रहा हूँ जो कि मैं अपनी तरफ से दिखा रहा हूँ। ये देखिए गूगल का टूल है, गूगल एड्स। अब मैं आपको एक छोटा सा कंसेप्ट समझाना चाहूंगा। यहाँ पे देखिए, जैसे कि एक कीवर्ड है एनएफएल लोगोस। अगर किसी कंपनी को इस कीवर्ड पे अपने आर्टिकल पे ऐड चलानी है, अपनी कोई ऐड चलानी है इस कीवर्ड के ऊपर, तो उस कंपनी को कम से कम गूगल को चार सौ छह रुपए एक क्लिक के लिए देने पड़ेंगे और ज्यादा से ज्यादा अठारह हजार चार सौ चार। अब अठारह हजार चार सौ चार को अगर हम यूएसडी में कन्वर्ट करते हैं अमेरिकन डॉलर में, तो ये दो सौ तीस डॉलर मिलते हैं। यानी एक क्लिक का इस कंपनी को जो भी इसकी एड चलाती है वो गूगल को चार सौ दो सौ तीस डॉलर देगा। अब आप ये चीज समझ रहे हैं, वो गूगल को दे रहा है। अब गूगल उसी एड को इससे रिलेटेड, अगर आप फुटबॉल पे ब्लॉग बनाते हो या web stories बनाते हो, अगर इस कीवर्ड से रिलेटेड वो आपके उस वेब स्टोरी पे या ब्लॉग पे ये वाली एड लगाएगा और कोई उस पर क्लिक कर देता है, तो गूगल क्या करेगा, उस कंपनी से दो सौ तीस डॉलर ले लेगा, कुछ कमीशन अपने पास रखेगा और बाकी का कमीशन आपको दे देगा। तो यहाँ पे अगर गूगल ने सपोज करो पचास परसेंट भी कमीशन रख लिया, तो यहाँ पे आपको कम से कम एक सौ नियर अबाउट यहाँ पे जो मिलेंगे आपको एक सौ पंद्रह डॉलर मिलेंगे एक क्लिक। और ये सच में सच है, मुझे एक सौ सड़सठ डॉलर मिला था, वन सिक्सटी सेवन डॉलर एक बार ही मिला था। तो ये चीजें होती हैं अगर आप मेहनत करोगे। लोग लेकिन बहुत गलत बोलते हैं, बट कोई बात नहीं, आप लोग बहुत लोग समझते हो। तो मैंने आपको इसका कंसेप्ट बता दिया एक्चुअली में है क्या है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको अठारह हजार तक का यहाँ पे एक क्लिक का मिल सकता है। अगर इसका आधा भी मिला तब भी आपको आठ नौ हजार रुपए एक क्लिक के मिल जाएंगे। लेकिन मेहनत करनी पड़ती है, सुनने में बहुत अच्छा लगता है लेकिन जब मेहनत करते हैं ना तब हमें पता लगता है। लेकिन ये सब चीजें पॉसिबल हैं।
तो गाइज अब हमने ये तो देख लिया, ये जो फुटबॉल नीचे है इस पे हमें पर क्लिक कितना पैसा मिल सकता है। अब बात आती है हमें इस पे किस तरह की web stories को पब्लिश करना है, कहां से हमको कंटेंट का आइडिया लेना है जिस पे हम web stories को पब्लिश कर सकें। और साथ ही में मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि अगर आप इस निच पे काम करते हो तो इस निच से रिलेटेड जो वेबसाइट्स हैं उन पे यूएस से कितना traffic आता है, ये सब मैं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखा देता हूं। इन सभी चीजों को देखकर आपको आइडिया लग जाएगा एक्चुअली में हमें काम क्या करना है और कैसे करना है और कितना traffic आ सकता है।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं आपको कैसे कैसे कंटेंट आप इस web stories के लिए लिख सकते हो फुटबॉल निच के ऊपर। तो यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ। ये एक मैंने कंटेंट खोला हुआ है eighteen greatest world records in football history. अगर आप वेब स्टोरी बना रहे हो और फुटबॉल आपने नीच चूज किया है तो आप इसमें ये बता सकते हो कौन से ऐसे रिकॉर्ड हैं। सपोज आपने दस रिकॉर्ड बता दिए कि जो कि फुटबॉल की हिस्ट्री में सबसे बड़े हैं, तो आप इस पे वेब स्टोरी बनाओ। और ये जो मैंने कंटेंट बताया आप खुद सोच के देखो, यूएस के अंदर लोग फुटबॉल को पसंद करते हैं और उनके पास ये वेब स्टोरी अगर आती है और वो देखते हैं कि ये वर्ल्ड रिकॉर्ड्स फुटबॉल के, तो उन पर क्लिक करेंगे। जितने ज़्यादा क्लिक्स होंगे आपकी वेब स्टोरी वायरल हो जाएगी यूएस के अंदर और आपको वहां से traffic मिलेगा। और यहाँ पे web stories बनाना इतना आसान है, आपको जस्ट हेडिंग्स को पढ़ना है कि कौन सा वर्ल्ड रिकॉर्ड कब बना था, किसने बनाया, जस्ट आपको वो चीज़ें वहाँ पे दिखानी है, गूगल से उठा के थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके फोटोज़ को यूज़ करना है। इस पर मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा कि फोटोज़ को वेब स्टोरी में कैसे लेके आना है, ऐसे कॉपीराइट वगैरह का इशू ना आए। तो इस तरह का कंटेंट हो सकता है। दूसरा कंटेंट कैसा हो सकता है, देखिए most impressive records in all of world football, कि फुटबॉल के वर्ल्ड में जो सबसे इंप्रेसिव रिकॉर्ड्स थे वो कौन से रहे हैं, आप यहां से देख सकते हो। ठीक है, तीसरी वेबसाइट मैंने यहाँ पे खोली हुई है, इसमें आप देख सकते हो कि दुनिया का सबसे अमीर फुटबॉलर कौन सा है। आप इन चीज़ों के ऊपर बना सकते हो कौन सा फुटबॉलर सबसे अमीर है। इस तरह के आर्टिकल्स के आप आइडिया ले सकते हो। देने को मैं आपको हज़ार आइडियाज़ दे दूं, लेकिन कुछ चीज़ें आपको खुद भी रिसर्च करनी चाहिए। वेबसाइट मैं आपको दिखा रहा हूँ, सपोज ये वेबसाइट है स्पोर्ट्स से रिलेटेड, फुटबॉल से रिलेटेड। यहाँ पे अगर मैं आपको इसका traffic दिखाता हूँ तो इस पे सात लाख अट्ठावन हज़ार का traffic है और इसे इंडिया के किसी बंदे ने बनाया है और यूएस में इस पे traffic आ रहा है। इसके अलावा अगर हम दूसरी वेबसाइट की बात करें, जैसे कि ये एक वेबसाइट है, इसका आपको अगर traffic दिखाता हूँ मैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पे सैंतीस मिलियन का traffic है, यानी नियर अबाउट तीन करोड़ सत्तर लाख का इस पे traffic है। और इस पे जो traffic आता है मोस्टली यूएस से आता है, यूएस में पाँच सौ बावन रैंक पे है। तो आप देख सकते हैं कितना इस पे traffic आ रहा है। यहाँ पे हम ये वाली वेबसाइट ले लेते हैं, ये भी आप अगर इसका traffic चेक करोगे, अगर आप एक निच पे काम करते हो ना तो आपको भर भर के traffic मिलेगा। सात लाख बारह हजार traffic है। अगर ये वेबसाइट की बात करें, प्लेनेट स्कोर जो नाम से है यहाँ पे, प्लेनेट स्पोर्ट्स, तो इस पे भी देख सकते हो सात लाख अट्ठावन हजार traffic है। तो आपने देख लिया इस निच पे traffic आता है। मैंने आपको कंटेंट आइडियाज भी बता दिए कि किस तरह का कंटेंट आप यहाँ पे लिख सकते हो।
तो दोस्तों दूसरा हमारा जो ब्लॉग निच है यूएस के लिए जिसपे आप web stories बना सकते हो, वो है मेक मनी ऑनलाइन। अब देखिए इसमें क्या करना है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा निच है, इसमें आपको web stories बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब मैं आपको बताता हूं कि यहां पर आप web stories कैसे बना सकते हो, इसके मैं आपको आइडियाज भी दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं थोड़ा बहुत आपको इस निच के बारे में बता देता हूं। जैसे कि इंडिया में भी आप देखोगे यूट्यूब हो या गूगल हो, बहुत सारे लोग सर्च करते हैं कि ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं। ऐसे ही यूएस में देखें तो यूएस में भी बहुत सारे लोग इस चीज के लिए सर्च करते हैं कि छोटी-छोटी ऐसी माइक्रो जॉब्स जिनसे आप ऑनलाइन पैसा कमा सकते हो। अब उसमें बहुत सारे काम आते हैं, ऐसे सर्वेज हो गए। अगर हम इंडिया में किसी सर्वे को फिल करते हैं, हमें मुश्किल से मुश्किल से मुश्किल पाँच दस रुपए मिलते हैं, लेकिन यूएस में उसी काम को करने के, उसी सर्वे को फिल करने के आप पाँच पाँच दस दस डॉलर कमा सकते हो। तो आप ऑनलाइन अर्निंग के ऊपर web stories डाल सकते हो जो कि यूएस से रिलेटेड हो। आपको इंटरनेट पे बहुत सारा डेटा मिल जाएगा इस चीज से रिलेटेड। आपको web stories की बनाने की कमी नहीं होगी कि क्या टॉपिक पे बनाए। इस टॉपिक से रिलेटेड यूएस में इतने ज्यादा सर्चेज होते हैं तो आपकी web stories ट्रेंड में आने लग जाएंगी डिस्कवर में यूएस के अंदर, और आप बहुत पैसा यहां से कमा लोगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, अगर हम इस टॉपिक पे web stories बनाते हैं तो जो हमारी एड्स चलेंगी इसके अंदर, उस पर हमें कितना ज्यादा पैसा मिल सकता है, पहले हम वो चीज देख लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे हम लिखते हैं अर्न मनी ऑनलाइन, जिससे हमें थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि अगर हम इस कैटेगरी पे वर्क कर रहे हैं तो इस पे प्रीमियम एड्स होती है नहीं होती, क्योंकि प्रीमियम एड्स होंगी तभी हमें फ़ायदा होगा। तो यहाँ पे यूएस मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इसको हाई पे। तो जैसे ही हमने हाई पे सेलेक्ट किया तो मिनिमम देखा हमने यहाँ पे कि जो अदर कंपनीज हैं गूगल को यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट करने के लिए दो सौ उनतालीस रुपए से पंद्रह सौ ग्यारह रुपए तक पर क्लिक दे रही हैं। तो पंद्रह सौ ग्यारह को अगर हम कन्वर्ट करते हैं यूएसडी में तो हम देखते हैं पर क्लिक कितना पे कर रही है कंपनी गूगल को, अठारह डॉलर। तो अगर आप इस पे काम करते हो तो आपको पर क्लिक नियर अबाउट पांच डॉलर सात डॉलर ऐसे मिल सकते हैं अगर आप इस निच को चूज करते हो, जो कि बहुत है। अगर आपको सपोज करो किसी वेब स्टोरी पे हजार traffic आ गया और हजार पे आपको पचास क्लिक मिल गए, या फिर आप सपोज करो सौ क्लिक मिल गए और एक क्लिक का पांच डॉलर मिला, तो आप पांच को सौ से गुणा करो, पांच सौ डॉलर आपके इजीली हो जाएंगे और आसानी से हो जाएंगे एक दिन के। थोड़ी सी मेहनत लगती है और थोड़ा सा एफर्ट लगता है, अगर आप वो चीज करोगे, दिमाग लगाओगे जैसे बता रहा हूं, तो आप आसानी से कर लोगे ये चीज।
तो गाइज अब मैं आपको बताता हूँ कुछ वेबसाइट्स जिनसे आप आइडिया ले सकते हो किस चीज़ पे वेब स्टोरी बनानी है। आप आसानी से इन वेबसाइट्स को देखकर और इन्हीं वेबसाइट से आइडिया लेकर मेन मेन हेडिंग्स लेकर अपनी web stories को बना सकते हो। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि बहुत ही ईजी चीज़ है। आपको जस्ट स्टेप्स बताना है कि यहाँ से यहाँ से इस वेबसाइट से आप पैसा कमा सकते हो। इस चीज़ पे वेब स्टोरी बनाओ और आप सीरियसली बहुत पैसा यहाँ से अर्न कर लोगे। तो चलिए मैं आपको कुछ साइट्स दिखाता हूँ, कंटेंट आइडियाज दिखाता हूँ जहां से आप इन चीज़ों से रिलेटेड web stories के लिए आइडिया ले सकते हो और web stories बना सकते हो।
तो गाइज यहाँ पे मैंने एक वेबसाइट खोली हुई है जहाँ से आप web stories के लिए अर्न मनी ऑनलाइन पर आइडिया ले सकते हो। जैसे कि यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, how to budget money, ठीक है, आप अपने मनी को कैसे बजट करते हो। यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें, वर्क फ्रॉम होम जॉब्स, ठीक है, what is a gig economy, इस तरह से काफ़ी सारी, देखिए seven of the best money making apps, तो ये सब यूएसए की हैं। अगर आप यहाँ से रिसर्च करोगे six ways to get cheap internet in 2022, इससे क्या होगा कि आप कम पैसों में इंटरनेट मिल जाएगा। लोग ये चीज़ भी सर्च करते हैं कि इससे पैसा बच रहा है, तो आपको यहाँ से ऐसे ऐसे कंटेंट के आइडियाज मिलेंगे ना जो यूएस में चलते हैं। तो आपको इसके लिए कुछ ऐसी वेबसाइट्स निकालनी पड़ेंगी जो कि यूएस के लोग पढ़ते हैं। तो यहाँ पे एक मैंने आपको बता दी नर्ड वॉलेट डॉट कॉम। अगर मैं आपको इसका traffic दिखाऊं तो आप इसका traffic देखकर खुद सोच में पड़ जाओगे, यार इतना सारा traffic. और आप देख सकते हैं यहाँ पे 25.40 मिलियन का traffic है, यानी नियर अबाउट 2 करोड़ 2.5 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट आ रहा है, वो traffic आ रहा है। तो यहाँ पे एक और वेबसाइट है डॉलर स्प्राउट के नाम से। अगर मैं सबसे पहले आपको इसका traffic चेक करवाता हूँ तो यहाँ पे आप traffic देख सकते हैं, इसका छह लाख पचास हजार इस पे मंथली traffic है, जो कि बहुत है पैसा कमाने के लिए। यहाँ पे आपको देखना इतने सारे आपको यहाँ पे आर्टिकल्स मिल जाएंगे, जैसे कि बयालीस easy way to make money fast, सत्रह best places to take paid online service. यहाँ पे इतने सारे मिल जाएंगे, आप नीचे सी ऑल करते रहो और आपको बहुत सारे आर्टिकल यहाँ मिलते रहेंगे ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड। देखिए उनतालीस पेजेस हैं और एक पेज पे दस आर्टिकल भी हुए तो तीन सौ नब्बे आर्टिकल आपको यहाँ से आसानी से मिल जाएंगे। जितनी web stories डालना चाहते हो आप डाल सकते हो। और यहाँ पे एक एक आर्टिकल के अंदर इन्होंने काफी सारे मेथड्स बताए हुए हैं, तो एक आर्टिकल में से ही आपके दो दो तीन तीन web stories बन जाएंगी। बनाओ और दबा के पैसा कमाओ, कम पेज व्यूज में भी आपको यहाँ से ज्यादा पैसा मिल सकता है।
तो गाइज जो हमारा तीसरा ब्लॉग निच है, अगर आप यूएसए web stories के जरिए पैसा कमाना चाहते हो तो वो है वेब सीरीज। जब से कोरोना आया था तो वेब सीरीज वगैरह काफी ज्यादा पॉपुलर हो गई लोगों ने देखना शुरू किया तो इसकी एक एडिक्शन सी लग गई। अब यूएस में क्या होता है, बहुत सारे लोग वेब सीरीज देखते हैं, लेकिन इससे रिलेटेड बहुत सारे लोग गूगल पे सर्च भी करते हैं यूएस के अंदर कि कौन सी बेस्ट वेब सीरीज है हॉरर के लिए, कौन सी बेस्ट कॉमेडी वेब सीरीज है, इस तरह की चीजों को लोग यूएस में सर्च करते हैं। तो आप इस टॉपिक के ऊपर अगर web stories बनाओगे तो आपको यूएस से बहुत traffic मिलेगा और आप यहाँ से बहुत पैसा कमा सकते हो। तो चलिए पहले मैं आपको दिखाता हूँ इस टॉपिक के ऊपर अगर web stories बनाते हैं तो हमें यहाँ पे कितना ज़्यादा सीपीसी मिल सकता है, यानी एक क्लिक का कितना पैसा मिल सकता है।
तो गाइज ये देखने के लिए कि हमें वेब सीरीज़ पे क्या-क्या एड्स मिल सकती हैं, कितना पैसा मिल सकता है, तो मैं गूगल के इस टूल पे वेब सीरीज़ लिखता हूँ और यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स को चूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हम जैसे ही रिजल्ट्स पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे बहुत सारे हमारे पास कीवर्ड्स आ गए और यहाँ पे हम इसको हाई कर लेते हैं और जैसे ही हम हाई करते हैं तो मिनिमम 548 से यहाँ पे दो हज़ार एक सौ चौंसठ रुपये इतना कम से कम आपको ये पर क्लिक का मिल सकता है। बहुत सारे इस पे कीवर्ड्स हैं, देखिए अगर हम नीचे जाते जाएंगे बहुत सारे इस पे कीवर्ड्स हैं और सभी का जो मैक्सिमम है काफ़ी ज़्यादा है। अगर बात करें यहाँ पे एक क्लिक के आपको मिल सकते हैं इक्कीस सौ चौंसठ हाईएस्ट। तो हम नॉर्मली अगर 2100 को यहाँ पे कन्वर्ट करते हैं यूएसडी के अंदर तो आप देखना आपको पर क्लिक कितना मिल सकता है। यहाँ पे छब्बीस डॉलर कंपनी प्रोवाइड करेगी हाईएस्ट गूगल को। इसमें से अगर गूगल अपना कमीशन भी रखता है तब भी नियर अबाउट आपको 10-12 डॉलर एक क्लिक के मिल सकते हैं अगर आप वेब सीरीज पे काम करते हो। अगर आप ये भी टारगेट करते हो कि मुझे दिन के 500 व्यूज लेके आना है यूएसए अपनी web stories पे और आपको एक क्लिक के 10 डॉलर मिल रहे हैं, तो भी आपको यहाँ पर अगर दिन के 10 क्लिक भी मिले तब भी आप सौ रुपए सौ डॉलर आराम से कमा लोगे। तो बहुत ही इजी है, अगर माइंड को इस तरह से आप डेवलप करते हो और इस चीज को लॉन्ग टाइम तक फॉलो करते हो तो आप आसानी से पचास सौ डॉलर कमा लोगे। यूएस के लिए कुछ भी नहीं है ये। जैसे हमारे लिए इंडिया में सौ दो सौ रुपए पाँच सौ रुपए होते हैं, ऐसे ही उनके लिए पचास सौ डॉलर होते हैं। लोग ये सोचते हैं ना एक क्लिक का ऐसा कैसे मिल सकता है इतना ज्यादा, जैसे हम दस रुपए खर्च करते हैं वहां पे एक डॉलर खर्च होता है, तो आप खुद सोचते हो कि उनके लिए एक डॉलर की क्या वैल्यू है, लेकिन हमारे यहाँ वो चीज अस्सी रुपए की है एक डॉलर। तो आप इस चीज को समझो, मेहनत करो तो सारी चीजें आपको मिलनी शुरू हो जाएंगी।
तो गाइज अब आपने देख लिया एक क्लिक का यहाँ पे कितना पैसा मिल सकता है। अब मैं आपको बताता हूँ कुछ ऐसी वेबसाइट्स के बारे में जहां से आप कंटेंट आइडिया ले सकते हो। साथ में इन वेबसाइट्स का traffic भी मैं आपको दिखाता हूँ कि इन वेबसाइट्स पे कितना traffic आता है।
तो गाइज यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको कंटेंट आइडियाज दिखा देता हूँ कि आपको किस टॉपिक के ऊपर web stories बनानी है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल है best comedy shows on Netflix. तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आप इसके ऊपर वेब स्टोरी क्रिएट कर सकते हो। इसके अलावा आप इस वेबसाइट को देखोगे कोलाइडर डॉट कॉम को, यहाँ पर आपको बहुत सारे आइडियाज मिल जाएंगे। अगर आप वेब सीरीज, टीवी शोज इस तरह के टॉपिक पे काम करते हो तो यहाँ पे आपको सीपीसी भी अच्छा मिलेगा, साथ में कंटेंट आइडियाज की कमी आपको यहाँ पे नहीं पड़ेगी। अगर हम traffic की बात करें इस वेबसाइट के traffic की, क्योंकि मेन चीज़ traffic ही होती है कि इस टॉपिक पे traffic है या नहीं यूएसए। तो आप देख सकते हो अट्ठाईस मिलियन पॉइंट सेवन, अट्ठाईस पॉइंट सेवेंटी मिलियन का traffic है, यानी नियर अबाउट दो करोड़ अस्सी लाख का traffic इस पे मंथली आ रहा है। अगर हम दूसरी साइट की बात करें तो यहाँ पे स्क्रीन रेंट डॉट कॉम है। अगर हम इसके भी traffic की यहाँ पे पहले देख लेते हैं, फिर यहाँ पे आप आपको कंटेंट आइडियाज भी दिखा दूंगा। चौरानवे मिलियन का traffic है भाई, दस करोड़ के समथिंग इस पे traffic आ रहा है। और आपको यहाँ पे सारे कंटेंट आइडियाज मिल जाएंगे, जहां से आप एक आर्टिकल को उठाओ, थोड़ा सा पढ़ो, उस पर वेब स्टोरी क्रिएट करो और थोड़े से traffic में ही अच्छा खासा पैसा कमा लो। तो आपको कंटेंट आइडियाज की कमी नहीं होगी अगर आप वेब सीरीज टॉपिक के ऊपर web stories बनाना चाहते हो और यूएस में रैंक कराना चाहते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे एडसेंस के ऐड भी चल रहे हैं।
तो गाइज ये थे तीन ऐसे निचेस जिन पे अगर आप web stories बनाते हो तो आप आसानी से यूएसए में अपनी web stories को डिस्कवर में ला सकते हो और पैसा कमा सकते हो। अब ये जो तीन निचेस हैं इनका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है, जैसे कि बहुत सारे लोग बता रहे थे, मैंने video के स्टार्टिंग में बताया कि ट्रेंडिंग न्यूज़ लो, वो चीज़ें समझ नहीं आती, लेकिन यहाँ पे क्या कर रहे हो आप, यहाँ पे आपको एक आर्टिकल मिल रहा है, उसको देखकर आप आसानी से वेब स्टोरी बना लोगे और आपको कंटेंट की कमी भी नहीं होगी क्योंकि सब कुछ मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। और आप गूगल पे जाके किसी पर्टिकुलर टॉपिक को लिखो, मैंने तो आपको दो दो तीन तीन आपको वेबसाइट्स बताई हैं कंटेंट आइडिया के लिए, आपको पचासों वेबसाइट मिल जाएंगी, वहां से आइडिया लो, web stories बना दो।
अरे बस कर, रुलाएगा क्या?
और अगर आपको जल्दी से, जैसे कि मैंने बोला था ट्रिक बताऊंगा, अगर आपको जल्दी से web stories पे अगर traffic लेके आना है तो एक चीज फॉलो करनी पड़ेगी, एक दो दिन काम करके ना छोड़ें, आप कम से कम एक महीना इस चीज को फॉलो करें, एक टॉपिक के ऊपर web stories डालें और दिन की मैक्सिमम आप जितनी मर्जी डाल लो, लेकिन मिनिमम तीन से ज़्यादा web stories डालोगे तो आप इस चीज़ में बहुत जल्दी ग्रो कर जाओगे। अब लोग यूट्यूब पे काफ़ी मिसगाइड कर रहे हैं कि कॉपी पेस्ट करते हैं, कहीं से कॉपी किया स्पिन कर लिया, ये काम आप मत करना, ये लॉन्ग टाइम तक फ़ायदा नहीं देंगे। ये मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ। अगर आप स्पिनिंग करोगे, web stories में कॉपी पेस्ट करोगे, ये आपको एक टाइम तक फायदा दे सकते हैं, लेकिन उसके बाद आपका अकाउंट गूगल डिसेबल कर देगा, क्योंकि गूगल हमसे ज़्यादा स्मार्ट है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, जेन्युइनिटी के साथ काम करोगे, यानी पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दोगे, ओरिजिनल दोगे, तो आपको इस फील्ड में ग्रो होने से कोई नहीं रोक पाएगा। इसलिए जेन्युइन पर्सन बनो, गूगल को दिखाओ you are genuine, अच्छा कंटेंट दो गूगल को, तो आपको ग्रो होने से कोई भी नहीं रोक सकता।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दिया करो, और कुछ नहीं मांगता आपसे मैं, प्लीज लाइक करो। और अगर आपका कोई ब्लॉगिंग से जुड़ा डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करना, आपका भाई आपके लिए video बना देगा। और आपको एक चीज़ और बता दूं, अब एक या दो दिन के अंदर हम वर्डप्रेस और ब्लॉगर का फ्री सीरीज लेके आ रहे हैं, उसको फॉलो करना और कंटिन्यू फॉलो करोगे तो आप एक सक्सेसफुल ब्लॉगर बन जाओगे, क्योंकि आपसे मैं कोई भी चीज़ छुपाऊंगा नहीं, टू the point बताऊंगा, आप सब लोग जानते हो। तो कोई भी डाउट रह गया हो कमेंट कर देना, आपका भाई रिप्लाई कर देगा। और इसी तरह की और धमाकेदार वीडियोस के लिए जुड़े रहें हमारे साथ, मेहनत करते रहें, सक्सेस जरूर मिलेगी। मिलता हूं आपसे अगली video में, बाय बाय।